हमें कर्म करना कभी नहीं छोड़ना है, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, कितना ही हमें फेलियर्स मिले हों अपने लाइफ में, कितना ही हम हताश हुए हों, कितना ही लोगों ने हमें ताना दिया हो, कितना ही कुछ क्यों ना हमारे साथ गलत हो गया हो, लेकिन हमें कर्म करना कभी भी नहीं छोड़ना है। होता है ना कि हम अपनी लाइफ भी जी रहे हैं, लाइफ को एंजॉय भी कर रहे हैं और अपने काम को भी एंजॉय कर रहे हैं, तो ये कैसे हो सकता है? हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सूरज, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और घंटे का भी निशान दबा दें ताकि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अपने जीवन में एक गोल का होना बहुत ज़रूरी है। एक होता है ना गोल ऑफ लाइफ, यानी हमारे जीवन का उद्देश्य, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो एक गोल का होना हमारे जीवन में ठीक उतना ही इम्पोर्टेंट है जैसा कि हम लोग किसी को काम को करने के लिए जाते हैं और वहाँ से हमें तनख्वाह मिलती है। अगर तनख्वाह नहीं मिलेगी तो हम वो काम को कभी नहीं करेंगे और ना ही करना चाहेंगे। इसीलिए हम जी तो रहे हैं, लेकिन किस लिए जी रहे हैं ये भी पर्पस बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो ये किसी भी फील्ड में हो सकता है, किसी का अपना पर्सनल निजी कोई आ, काम हो सकता है जिसमें कि उसे मन लगता हो, किसी का स्पिरिचुअल फील्ड हो सकता है, किसी को कोई और फील्ड हो सकता है जिसमें कि वो अपना नाम कमाना चाह रहा हो, अपने आप को पब्लिक फिगर के रूप में अपने आप को निखारना चाह रहा हो। तो फील्ड कोई भी हो सकता है, लेकिन ये फील्ड का होना बहुत ज़रूरी है। इसी एक फील्ड में अपना एम हम लोग निर्धारित करते हैं, तो एक एम का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन केवल एम के होने से कुछ नहीं होगा, उसको प्राप्त करने के लिए हमें कुछ ना कुछ करना होगा। और ये जो करने वाली जो टेंडेंसी होती है ना, ये जो करने वाली जो चाहत होती है, इच्छा होती है, ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि उस चीज़ को प्राप्त करने में आप कितने डिज़ायर्ड हैं, आपके अंदर कितनी तेज़ इच्छा उत्पन्न हो रही है उस चीज़ को प्राप्त करने में। अगर आपके अंदर डिज़ायर बहुत ज़्यादा तगड़ी है तो डेफिनेटली है कि आप उस काम को, चाहे परिस्थितियाँ आपकी कैसी भी हों, गुड और बैड, आप उसको झेल जाएंगे और अंत तक गिरते पड़ते किसी भी तरीके से आप अपने डेस्टिनेशन को पा जाएंगे। तो कर्म करते रहना ज़रूरी है। यही हमारे भगवान ने भी हम गीता में संदेश दिया है कि कर्म करना इम्पॉर्टेंट है, कि हमें कर्म करना कभी नहीं छोड़ना है, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, कितना ही हमें फेलियर्स मिले हों अपने लाइफ में, कितना ही हम हताश हुए हों, कितना ही लोगों ने हमें ताना दिया हो, कितना ही कुछ क्यों ना हमारे साथ गलत हो गया हो, लेकिन हमें कर्म करना कभी भी नहीं छोड़ना है। क्योंकि जाहिर सी बात है दोस्तों कि अगर हम प्रयास नहीं करेंगे तो हम कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। बैठे बैठे कभी कुछ नहीं होता है, कुछ पाने के लिए कुछ करना पड़ता है, कुछ खोना नहीं पड़ता है। और अगर हमने कुछ खो भी दिया है तो भी अगर हम कुछ कर रहे हैं और नया कर रहे हैं, कुछ अपने अंदर सुधार ला रहे हैं, तो डेफिनेटली आज न कल या न परसों हम उस चीज़ को ज़रूर पा जाएंगे। तो सबसे पहली बात जो मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो यह है कि हमें काम करते ही रहना होगा, उसे छोड़ना नहीं है। सेकंड सेकंड इस बात पे आते हैं कि बहुत सारे लोग आपके सराउंडिंग में होंगे जो आपको ताना देंगे, आपकी बुराइयां करेंगे, आपको आपके लक्ष्य से भटकाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको हमेशा अपने लक्ष्य पर ही केंद्रित रहना है, वहाँ से भटकना नहीं है। आजकल हम देखते हैं कि ये भी social media का ज़माना है और फोर जी फाइव जी का भी ज़माना है, है ना। स्मार्टफोन तो सबके हाथ में है। तो ये एक बहुत ही बड़ा डिस्ट्रैक्शन मुझे लगता है कि आज के युवाओं में है। वो कहीं ना कहीं अपने पढ़ाई से डेविएट हो रहे हैं, कहीं ना कहीं अपने वो करियर से डेविएट हो रहे हैं, कहीं ना कहीं उन्हें आ, मतलब कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें उनके सामने आ, मतलब आ जाती हैं जिससे कि वो अपने मेन पाथ जो होता है उससे वो डेविएट हो जाते हैं। तो हमें क्या है कि इन सब चीज़ों को लिमिट में यूज करना है और हमें क्या करना है कि इनका मतलब सदुपयोग सदुपयोग करना है, मतलब कि अपने करियर को पाने में हेल्पफुल हो उस पर हमें ध्यान देना है। मैं ये कभी भी नहीं कहता कि सब चीज़ों का त्याग करके और तब तुम अपने एम पर फोकस करो। नहीं, होता है ना कि हम अपनी लाइफ भी जी रहे हैं, लाइफ को एंजॉय भी कर रहे हैं और अपने काम को भी एंजॉय कर रहे हैं। तो ये कैसे हो सकता है? हमें बैलेंस करना होगा दोनों तरफ। मतलब माइंड में ये बिल्कुल फोकस्ड होना चाहिए कि ये काम मुझे करना है, ये मेरे जीवन का उद्देश्य है और इसको हर हाल में मुझे प्राप्त करना है। बाकी थोड़ी बहुत अगर इंटरटेनमेंट अगर आसपास से हो रही है तो भी दिक्कत नहीं है, तो उसमें भी थोड़ा बहुत अपनी रुचि होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि केवल इंटरटेनमेंट में ही खो गए या फिर मतलब आउट ऑफ ट्रैक चले गए। नो, ऐसा नहीं करना है। मतलब कि फोकस्ड ही रहना है, हमेशा उसको ध्यान में रखना है कि no, I have to do it, I have to do it. और हमेशा अपने गोल को, गोल का मतलब बार बार मनन होना चाहिए हमारे ब्रेन में, और हमें वो चीज़ें बिल्कुल एज इट इज़ सामने दिखना चाहिए। जब कोई भी चीज़ हम बार बार सोचते हैं, बार बार सोचते हैं, बार बार सोचते हैं ना, तो उसमें हमारा अटैचमेंट हो जाता है और उस काम को करने के लिए हमारे अंदर से फिर फीलिंग जागती है। और जब कोई भी इंस्पिरेशन अंदर से आती है ना, तो बाहर से मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है। इसलिए इंस्पायर्ड होना सीखिए, मोटिवेट होना कभी मत सीखिए, क्योंकि मोटिवेशन तो आपको कोई दो मिनट के लिए कर सकता है, पाँच मिनट के लिए कर सकता है, दो दिन के लिए कर सकता है, लेकिन जब मोटिवेशन वो ख़त्म हो जाएगा, उसका इफेक्ट आपके ब्रेन पर से हट जाएगा ना, तो फिर अपने आप को बैक टू स्क्वायर वन ही पाएंगे आप। इसलिए मोटिवेशन के चक्कर में नहीं रहना है, आपको इंस्पायर्ड होना है खुद से और अपने रोल मॉडल को देख करके, है ना, कि भाई इस फील्ड में किसी व्यक्ति ने अगर अच्छा काम किया है ना, तो उसको अपना रोल मॉडल बना लेंगे और अपने को भी अब उसके जैसा बनना है। अब उसके जैसा बनने के लिए काम भी करना पड़ेगा, तो उसके बारे में जानेंगे, उसके दिनचर्या को नोट करेंगे, वो क्या करता था, कैसे करता था, कैसे उसने इस मुकाम को हासिल किया। तो ये सब कुछ टिप्स हैं और ये सब कुछ पाथ है जिससे कि आप हमेशा अपने गोल पे फोकस्ड रह सकेंगे। सबसे जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि काम करना कभी मत छोड़ना। ये सबसे बड़ा जो पॉइंट है मैं कह रहा हूँ, क्योंकि अगर कर्म हम नहीं करेंगे तो फल भी हमें लेने का कोई हक नहीं है। भगवान भी फल उसी को देंगे जो कर्म करेगा। ये नहीं कि हम उनके भरोसे हैं कि भाई आप मेरे लिए सब कुछ, वो कभी किसी के लिए कुछ नहीं करते हैं। वो केवल आपको वो ताकत दे रहे हैं, बुद्धि दे रहे हैं, विवेक दे रहे हैं, ताकि आप उस चीज़ को खुद से मेहनत करके हासिल करो, ठीक है। तो फोकस रहने का सबसे जो बढ़िया मुझे लगता है वो ये है कि कितनी मतलब बड़ी डिज़ायर है आपके अंदर। जित डिज़ायर जितनी बड़ी होगी उतना ही बड़ा आपका सक्सेस होगा, क्योंकि आप उतना ही एफर्ट लगाएंगे अपने काम को करने के लिए। आपको इसी तरह से आगे बढ़ते रहना है और अपने गोल पे फोकस रहना है, बार-बार प्रयास करना है, बार-बार प्रयास करना है, है ना। वो कहते हैं ना कि दस जगह अगर गड्ढी गड्ढे खोदोगे तो फिर पानी निकलने के संभावनाएं कम है, तो कहीं पे निकल जाएगा पानी, कहीं पे नहीं भी निकलेगा। लेकिन अगर आप एक ही जगह पे गड्ढा खोदते रह गए तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं तो पानी निकलेगा। तो 10-20 के चक्कर में न पड़ा जाए, एक जगह पे आप स्टिक हो जाओ और बार-बार वहीं पे स्ट्राइक करो, कभी न कभी ज़रूर आप उसमें सफल होगे, है ना। लेकिन इसमें फिर ये भी दिमाग लगाना है कि मतलब बैकअप लेके चलना है, ठीक है ना, नहीं कि एक के पीछे पड़ गए लेकिन बैकअप कुछ लेके नहीं चले। यानी कि लाइफ में प्लान बी का होना भी बहुत ज़रूरी है। प्लान ए पे तो काम कर रहे हैं, टारगेट तो वही है, लेकिन एक बैकअप के रूप में प्लान बी का भी होना बहुत ज़रूरी है कि चलो यार अगर वो वहाँ से अगर मान लिया जाए हमने लाख प्रयास किया, कोशिश किया, लेकिन वो नहीं मिला, तो कम से कम प्लान बी में हम सक्सेसफुल हो जाएं। तो यही कुछ एक बातें थी दोस्तों, आपको बताना था। अगर आपको हमारी ये बातें इंस्पिरेशनल लगती है, मोटिवेशनल लगती है और हमारे वीडियोज आपको यूजफुल लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का भी निशान दबा दीजिए, ताकि इसी प्रकार के कुछ एनर्जेटिक वीडियोज़ मैं आपके सामने हर बार लाता रहूँ। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.